नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। रोजाना एक अखरोट खाने से होने वाले फायदों को जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। स्वस्थ रहना है तो अखरोट को हर रोजाना खाएं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल आइकॉन है आप उसके ऊपर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि इससे आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहेगी, जिसे देखकर आप अपने लिए फ़ायदा उठा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। हमारे जीवन के आसपास बहुत सी चीज़ें विद्यमान हैं, लेकिन जब तक हम उसके गुण और स्वभाव से अनजान हैं तब तक उसका लाभ नहीं उठा पाते। जी हाँ, हम अखरोट की बात कर रहे हैं। ये अखरोट भी हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसकी दो जातियां पाई जाती हैं। जंगली अखरोट 100 से 200 फीट तक ऊंचाई पर अपने आप उगते हैं और इसके फल का छिलका मोटा होता है। लेकिन दूसरा अखरोट का पेड़ 40 से 90 फुट तक ऊंचा होता है और इसके फलों का छिलका पतला होता है। इसे हम कागजी अखरोट कहते हैं। पर्वतीय देशों में होने वाले पीलू को अखरोट कहते हैं। इसका नाम कर्पाल भी है और इसके पेड़ अफगानिस्तान में बहुत होते हैं तथा फूल सफेद रंग के छोटे-छोटे और गुच्छेदार होते हैं। पत्ते गोल, लंबे और कुछ मोटे होते हैं तथा फल गोल-गोल मेन फल के समान परंतु अत्यंत कड़े छिलके वाले होते हैं और उसकी मींगी मीठी बादाम के समान पुष्टकारक और मजेदार होते हैं। दोस्तों, अखरोट की तुलना चिलकोजा और चिरौंजी से की जा सकती है। अखरोट गर्म व शुष्क प्रकृति का होता है। अखरोट पित्त प्रकृति वालों के लिए हानिकारक होता है। अनार का पानी अखरोट के दोषों को दूर करता है। अखरोट बहुत ही बलवर्धक है, हृदय को कोमल करता है, हृदय और मस्तिष्क को पुष्ट करके उत्साही बनाता है। इसकी भुनी हुई गिरी सर्दी में उत्पन्न खांसी में लाभदायक है और यह वात, पित्त, टीबी, हृदय रोग, रुधिर दोष, वात, रक्त और जलन को नाश करता है। आप अखरोट का सेवन 10 ग्राम से 20 ग्राम तक की मात्रा में रोजाना कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं अखरोट के अद्भुत फायदों के बारे में। अगर आपको पथरी की शिकायत है तो साबुत अखरोट को कूट छान कर एक चम्मच सुबह शाम ठंडे पानी से कुछ दिनों तक नियमित रूप से लेने से आपकी पथरी मूत्र मार्ग से बाहर निकल जाती है। छिलके और गिरी सहित इसको लेना है आपने।
अखरोट को छिलके समेत पीसकर चूर्ण बनाकर रखें। एक एक चम्मच चूर्ण ठंडे पानी के साथ प्रतिदिन सुबह शाम खाएं। इससे पेडू का दर्द और पथरी दोनों ठीक हो जाती हैं। जिन लोगों को फुंसियां अधिक निकलती हों, एक साल तक रोजाना प्रतिदिन सुबह के समय पांच अखरोट सेवन करते रहने से हमेशा के लिए लाभ होता है। जिन लोगों को टीबी रोग की शिकायत है तो इसके लिए तीन अखरोट और पांच कली लहसुन की पीसकर एक चम्मच गाय के घी में भूनकर सेवन करने से टीबी रोग में बहुत अधिक लाभ मिलता है। जिन माओं में दूध की कमी होती है तो गेहूं की सूजी का एक ग्राम, अखरोट के पत्ते दस ग्राम को एक साथ पीसकर दोनों को मिलाकर गाय के घी में पूरी बनाकर सात दिन तक खाने से मां के दूध में वृद्धि होती है। खांसी होने पर अखरोट गिरी को भूनकर चबाने से बहुत अधिक लाभ मिलता है। छिलके सहित अखरोट को आग में डालकर राख बना लें और इस राख की एक ग्राम मात्रा को पांच ग्राम शहद के साथ चाटने पर भी बहुत अधिक लाभ होता है। बवासीर रोग में बवासीर होने पर बादी बवासीर में अखरोट के तेल की पिचकारी को गुद्दा में लगाने से सूजन कम होकर पीड़ा मिट जाती है तथा अखरोट के छिलके की राख दो से तीन ग्राम को किसी दस्तावर औषधि के साथ सुबह, दोपहर और शाम को मिलाने से और उसको खाने से खूनी बवासीर में खून आना बंद हो जाता है। मासिक धर्म की रुकावट में अखरोट के छिलके का काढ़ा 40 से 60 एम एल की मात्रा में लगभग दो चम्मच शहद मिलाकर दिन में तीन बार पिलाने से अद्भुत लाभ होता है। जिसका मासिक धर्म बंद हो तो अखरोट का छिलका, मूली के बीज, गाजर के बीज और वाइवडिंग, अमलतास, केलवार का गुद्दा सभी को 6-6 ग्राम की मात्रा में लेकर लगभग दो लीटर पानी में पकाएं। इसमें 250 ग्राम की मात्रा में गुड़ मिला दें और जब यह 500 एम एल की मात्रा में रह जाए तो इसे उतारकर छान लें। फिर इसे सुबह शाम लगभग 50 ग्राम की मात्रा में मासिक स्राव होने के एक हफ्ता पहले पिलाने से बंद हुआ मासिक धर्म खुल जाता है। सुबह खाली पेट पाँच ग्राम अखरोट की गिरी और पाँच ग्राम पीसी हुई सौंठ को एक चम्मच अरंड के तेल में पीसकर गुनगुने पानी से लें। इससे रोगी के घुटनों का दर्द दूर हो जाता है तथा घुटने दर्द को दूर करने के लिए अखरोट का तेल जोड़ों पर लगाने से भी रोगी को बहुत अधिक लाभ मिलता है। अखरोट का तेल आपको किसी भी आयुर्वेद दवा बेचने वाले पंसारी से आसानी से मिल जाएगा।
या हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक डाल देंगे। अखरोट को गर्म दूध के साथ सेवन करने से बच्चों के पेट में मौजूद कीड़े मर जाते हैं और पेट के दर्द में आराम देता है। कुछ दिनों तक शाम को दो अखरोट खिलाकर ऊपर से दूध पिलाने से बच्चों के पेट के कीड़े मल के साथ बाहर निकल जाते हैं। अखरोट की छाल का काढ़ा 60 से 80 एमएल पिलाने से आंतों के कीड़े मर जाते हैं। हृदय की दुर्बलता होने पर अखरोट खाने से दिल स्वस्थ बन रहता है। हर रोज एक अखरोट खाने से हृदय के विकार 50% तक कम हो जाते हैं और इससे हृदय की धमनियों को नुकसान पहुंचाने वाले हानिकारक कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कंट्रोल रहती है। इस अखरोट के असर से शरीर में वसा को पचाने वाला तंत्र कुछ इस कदर काम करता है कि हानिकारक कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम हो जाती है। हालांकि रक्त में वसा की कुल मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता, लेकिन अखरोट में कैलोरी की अधिकता होने के बावजूद इसके सेवन से वजन नहीं बढ़ता और ऊर्जा का स्तर बढ़ता है। हमारे शरीर का कोई अंग जिस आकार का होता है, ठीक उसी आकार का फल खाने से उस अंग को मजबूती मिलती है। क्योंकि अखरोट की बनावट हमारे दिमाग की तरह होती है, इसलिए अखरोट खाने से दिमाग की शक्ति बढ़ती है तथा याददाश्त मजबूत होती है। अखरोट की गिरी को 25 से 50 ग्राम तक की मात्रा में प्रतिदिन खाने से मस्तिष्क शीघ्र ही सबल हो जाता है। अखरोट खाने से मस्तिष्क की शक्ति बढ़ती है। कुछ बच्चों को बिस्तर में पेशाब करने की शिकायत हो जाती है। ऐसे बाल रोगियों को दो अखरोट और 20 किशमिश प्रतिदिन दो सप्ताह तक सेवन करने से उनकी यह शिकायत दूर हो जाती है। आठ अखरोट की गिरी और चार बादाम की गिरी और दस मुनक्का को रोजाना सुबह के समय खाकर ऊपर से दूध पीने से वृद्धावस्था की निर्बलता भी दूर हो जाती है। दो अखरोट और तीन हाड़ की गुठली को जलाकर उनकी भस्म के साथ चार काली मिर्च को पीसकर अंजन करने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। अखरोट की छाल को मुंह में रखकर चबाने से दांत स्वच्छ होते हैं और अखरोट के छिलकों की भस्म से मंजन करने पर दांत मजबूत होते हैं। अखरोट की गिरी 50 ग्राम, छुहारे 40 ग्राम और बिनोले की मिंगी 10 ग्राम एक साथ कूटकर थोड़े से घी में भूनकर बराबर मात्रा में मिश्री मिलाकर रखें। अब इसमें से 25 ग्राम प्रतिदिन सेवन करने से प्रमेह में लाभ होता है। बस ध्यान रखें कि इसके सेवन के समय दूध न पिएं। अखरोट का 10 से 40 एमएल तेल 250 एमएल गोमूत्र मिलाकर पिलाने से सभी प्रकार की सूजन में लाभ होता है। वातजन्य सूजन में इसकी 10 से 20 ग्राम अखरोट की गिरी को कांजी में पीसकर लेप करने से लाभ होता है। सुबह सुबह बिना मंजन कुल्ला किए बिना 5 से 10 ग्राम अखरोट की गिरी को मुंह में चबाकर लेप करने से कुछ दिनों में दांत मिट जाते हैं।
अखरोट को पीसकर पानी के साथ मिलाकर नाभि पर लेप करने से पेट में मरोड़ और दस्त का होना बंद हो जाता है तथा अखरोट के छिलकों को पानी के साथ पीसकर पेट की नाभि पर लगाने से पेट में होने वाली मरोड़ के साथ आने वाले दस्त तुरंत बंद हो जाते हैं। जिन लोगों को लकवे की शिकायत है, रोगी को रोजाना सुबह अखरोट का तेल नाक के छिद्रों में डालने से लकवा ठीक हो जाता है और अखरोट के निरंतर सेवन से सफेद दाग भी ठीक हो जाते हैं तथा रोजाना अखरोट खाने से सफेद कुष्ठ, सफेद दाग का रोग नहीं होता। अखरोट के तेल को 20 से 40 एमएल की मात्रा में रोजाना 250 एमएल दूध के साथ सुबह देने से मल मुलायम होकर बाहर निकल जाता है। किसी भी कारण या चोट के कारण हुई सूजन पर अखरोट के पेड़ की छाल पीसकर लेप करने से सूजन कम हो जाती है। हिस्टीरिया में अखरोट और किशमिश को खाने और ऊपर से गर्म गाय का दूध पीने से लाभ होता है। अखरोट की मिंगी को लगातार खाने से होठ या त्वचा के फटने की शिकायत दूर होती है। वात रोग में अखरोट की 10 से 20 ग्राम की ताज़ा गिरी को पीसकर दर्द वाले स्थान पर लेप करें और ईंट को गर्म कर उस पर जल छिड़ककर कपड़ा लपेटकर उस स्थान पर सेकें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी पीड़ा शीघ्र मिट जाती है, लेकिन गठिया पर इसकी गिरी को नियमपूर्वक सेवन करने से रक्त शुद्धि होकर लाभ होता है। यदि नासूर है तो अखरोट की 10 ग्राम गिरी को महीन पीसकर मोम या मीठे तेल के साथ मिलाकर लेप करें। अखरोट के पत्तों का काढ़ा 40 से 60 मिलीलीटर पीने से वह उसी काढ़े से गांठों को धोने से कंठमाला मिटती है। अखरोट की छाल को पीसकर लेप करने से नाड़ी की सूजन, जलन व दर्द मिटता है। तो देखा दोस्तों, अखरोट कैसे हमारे लिए एक वरदान की तरह काम करता है। दोस्तों, आप भी अखरोट का इस्तेमाल करके अपने शरीर को स्वस्थ बना सकते हैं और सभी प्रकार की बीमारियों से बचे रह सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।